करने शुरू कर दीजे तो आप लोगों को अगले वर्ष थोड़ा सा आराम रहेगा कि आपकी तैयारी शुरू से होती देएगी चलिए अपने कथनारू सार हम फिर से नए डक्चर के साथ आपके सामे उपस्तित हुए हैं कि पिछले दक्चर में पूरा नहीं हुआ है थोड़ा बहुत बचा हुआ है मेरे हिसाब से तो हाला कि पूरा तो कभीड़ी हो सकता क्योंकि हिंदी गद्य और पद्य का विकास जो है वो इतना विराट है इतना लेंदी है कि उसे समाप्त करना संभाव नहीं है तो लेकिन फि कुछ बता दें बच्चों को जिससे कि उनका भला हो जाए एक तीचर होने के नाते स्टुडेंट का कल्याड करना यह मेरा पुनीत कर्तव्य है और उसी कर्तव्य बोध का ज्यान करते हुए हम आपके सामने फिर से हाजिर हुए है चलिए जहां से तिछरा लक्षर छोड़ा हमने एक प्रश्न इसके पहले पताया था कि निबंद रचना का सरवाधिक विकास किस उतनी हुआ तो वह आपको में चाया पाइए लेकिन यहां प्रश्न है निबंद रचना का आरंभ किस यूग से माना जाता है तो वह है भारते इंदी यूग में ही हिंदी की विभिन्य विधाओं का प्रारंभ हो चुआ था कुछ नवीन विधाएं थी जिनका कि नहीं हुआ था लेकिन निबंध नाटा पुपन्यास कहानी यह सब भारते तो यूग से ही इनका आरंभ माना जाता है अगला प्रश्न है कालिदास की निरन कुशिता किस ने लिखा है कालिदास की निरन कुशिता तो यह आचारे महावीर प्रशाद दिवेदी जी का लिखा हुआ है चिद विलास पुस्तक के रचनाकार कौन है तो वो है डॉक्टर संपूर्णा नंद जी शिक्षा का उद्देश्य की विधा क्या है और किस ने लिखा है जो आप पढ़ चुके है कक्षा ग्यारा मिन तो स्टिख्षा का उद्देश्य निबंद है और इसे डॉक्टर संपूर्णा नंद जी ने लिखा हुआ है सची वीरता किसने लिखा है सरदार पूर्ण जी ने कुल छे हिं कुस्तक लिखी हुई है तो उसमें एक सच्ची वीरता है और एक पवित्रता भी है जिसे की सरदाप पूर्ण सिंग जी ने लिखा है कन्यादान भी है, मजदूरी और प्रेम है, चार पुस्तक्रम आपको ऐसी पता दी, सरदाप पूर्ण सिंग जी के द्वारा लिखी गई, और ये सारे निबंद संग्रा है, निबंद ही है उनके, केदारनाथ पांडे, किस लेखक का वास्तविक नाम है, तो ये रावन सांस्त्रत तायन जी का वास्तविक नाम है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, किस युग के निबंद कार है, तो ये हैं, दिवेदी युग के निबंद कार है, निंदारस, आपने अभी बारा में था, लेकिन COVID-19 की वज़े से इस चार्टर को हटा दिया है, बहुत बढ़िया था चार्टर, तो ये किस विधा की रचना है और किस निखा है, तो निंदारस निबंद है और इसे हर शंकर परसाई जी ने लिखा हुआ है, पृत्वी पुत्र, विधा और लेका, तो विधा है, निबंद और लेका के वासुदेव शरण अगरवाल जी, अठातों घुमकड जिग्यासा, ये विधा क्या है और लेका राहूर्ट साह gamma speaking, अगला है प्रश्ठ दिल्ली दर्बार दरपड. दिल्ली दरबार दरपड रियर पुष्ठक का नाम है किस विधा से संबंधित है तो इसकी विधा है निबने है कन्यादान, सर्दार पूर सिंग, अभी हमने आपको बताया था ना, कन्यादान के लेखक सर्दार पूर सिंग जी है युग प्रवर्तक लेखक किसको कहा जाता है या युग प्रवर्तक निबन्दकार किस लेखक को कहा जाता है तो आप सभी चानते हूँगे आचार महावीर प्रसाद दिवेदी जी को युग प्रवर्तक निबंधकार कहा जाता है भाशा और आधुनिक्ता कि विधा क्या है और लेखक कौन है विधा है निबंध और लेखक है प्रोफेसर जी सुन्दर रड़ी जो आपके कक्षा बारा में एक चाप्टर है अशोग का फूल किसने लिखा है विधा क्या है तो अशोग का फूल निबंध संग्रा है और इसे लिखा है हजारी प्रसाद दिवेदी जी ने कुटज एक चाप्टर था पहले उसकी जगा पर अशोग का फूल आ परिवर्तम हो गया है तो कुटज भी निबंध है और उनी के द्वारा लिखा गया है चिंता मड़ी किस लेखक की रचना है तो चिंता मड़ी बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है आचार राम चंद्र शुक्ल जी की ये पुस्तक है चिंता मड़ी जो की बहुत प्रसिद्ध है चिंता मड़ी भाग एक भाग तो दो बागों में लिखे गई है सन्नाटा अग्येजी का लिखा हुआ चाक्टर है और ये एक निबंध है त्रिवेडी पिछले में बताया था किस विधा का है ये निबंध संग्रा है त्रिवेडी बेइमान परत बेइमानी की परत ये किस विधा की रचना है तो ये विधा है आपकी निबंध और इसे लिखा है हर शंकर परसाई जीले तो ये आपका निबंध से संबंदित प्रश्रित है जो हमने आपको बताया कुछ आपकी हिंदी गर्दी की कुछ नई नवीन विधाएं जैसे आत्म कता है रिपोतार्ज है संस्मरण है डाइरी है ये सारे जो है नगद की नवीन विधाएं है पत्रकाएं है इनसे संबंदित प्रश्रित बहुत पुछे जाते हैं तो उसमें से कुछ आपके बहुत ही इंपोर्टन इंपोर्टन ये वह हम आपको बता दे रहे हैं इक है क्या बुलू क्या याद करूं ये किस विधा की रचना है बहुत प्रसिद्य कुस्तक है क्या बुलू क्या याद करूं तो ये आत्म कता है एक प्रिश्न है गुडिया के भीतर गुडिया ये 2016 में आया था पहली बार और अक्सर कर पूछा जा रहा है तो ये किस विधा की रचना है तो ये है आत्म कठा निराला की साहित्य साधना किस ने लिखी है राम विलास शर्मा जी में लिखी हुई है आखरी चट्टान किस विधा की रचना है तो वो है मोहन राकेश जी के द्वरा लिखा गया है और ये है यात्रा वृत्तान यात्रा वृत्ति काली दास की लालित्यय योजना काली दास की लालित्य योजना ये किस विधा की है और किस ने लिखा है तो इसे हजारी प्रसाद दिवेदी जी ने लिखा है और ये एक आलोचनात्मक कृती है इसकी विधा है आलोचनात्मक दिवेदी पत्रावली के संकलन करता कौन है? तो दिवेदी पत्रावली के संकलन करता बैजनात सिंग विनोध है बाजे पायलिया के गुंगुरू किस विधा की है? ये संस्मरण विधा की है आवारा मसीहा किस ने लिखा है? आवारा मसीहा विशोर प्रभाकर जी ने लिखा है पत के साथी किस विदा की रचना है? संस्मरण है मेरी जीवन यात्रा किसकी आत्म कथा है? तो वो है राहुल संस्विक्तायन जी मेरी जीवन यात्रा ये आत्म कथा है और इसे राहुल संस्विक्तायन जी की इसमें आत्म कथा है एक बूद सहसा उचली ये विधा है यात्रा वृत्तिक और इसे लिखा है अग्ये जीले नीड का निर्माण फिर ये सब पुस्तकों के नाम है प्रसिद्य प्रसिद्य पुस्तके नीड का निर्माण फिल, विधा है आत्म कथा और इसे लिखा है हर्मन शिराय बच्चन जीले विचार प्रवाह, किसने लिखा है? हजारी प्रसार दिवेदी जीले यश्पाल की आत्म कथा का नाम क्या है? यश्पाल की आत्म कथा का नाम है सिंघा वलोकन समयसार्थी समयसार्थी के लेख़ कौन है? तो वो है मोहन राकेश जी मेरे जीवन प्रवा मेरा जीवन प्रवा ये किस विधा की रचना है? तो ये विधा है आत्म कथा मेरा जीवन प्रवा आत्म कथा विधा की रचना है ठीके? आराने सो पिछ में बिटा चलिए उसी के आगे भारत की एकता इसकी विधा क्या है और इसके लेखक क्या है भारत की एकता एक निबंद संग्रा है और इसे लिखा है वासुदेव शरण अगरवाल जी जीवन और दर्शन पुस्तक किसने लिखा है डॉक्टर संपूर्णा नंद जीवन तरंगड़ी की रचना विदा तरंगड़ी किस विदा की रचना है तो ये एक गद्य काव्य तरंगड़ी एक गद्य काव्य है तब की बात और थी इस रचना को किसने लिखा है तो इस रचना को लिखा है हर शंकर पर साई जी ने, यात्रा वृत्तान्त किस युग की अमोले धरोहर है, वो युग है, छाया वादोत्तर युग, आवारा मसीहा किसने लिखा है अभी बता चुके हैं विश्रु प्रभाकर जी का लिखा हुआ है और ये जीवनी है ये याद रखिएगा हमेशा पूछा जाता है आधोनिक काल के प्रारंविक डायरी लेखा डायरी भी एक अगद्य विधा है आधोनिक काल के अमने कहा है प्रथम ने कहा है आधोनिक काल के प्रारंविक डायरी लेखा तो वो है घंशाम दास बिड़ला बंगाल का अकाल बंगाल का अकाल किस विधा की रचना है तो ये है रिपो तार्ज पैरों में पंक बांध कर ये विधा और लेखा तो विधा है यात्रा बितात और लेखा है राम व्रिक्ष बेली पूरी जी लेखा अब अब पूछ रहे है हिंदी के प्रथम डायरी लेखा वो था आधोनिक काल के प्रावब्विक गंशाम दास बिड़ला और अब पूछ रहे हिंदी के प्रथम डायरी लेखा तो वो है नरदेव शाष्त्री वेद तीर्थ कलब का सिपाही किस विधा की रचना है तो वो है जीवनी बड़ों के प्रेरणा दायक कुछ पत्र इसका संकलन किस ने किया है वियोगी हरी ने किया हुआ है हिंदी कोविद रत्नमाला किस ने लिखा है डॉक्टर शाम सुन्दर दाज जी ने लिखा हुआ है समाजवार रचना किस ने लिखी है डॉक्टर संपूर्णा नंद जी ने हिंती का प्रथम यात्रा ब्रत कौन सा है और उसे किस ने लिखा है सर्युपार की यात्रा गर उसे लिखा है भारते दू हरीष चहरजी में लिखा हुआ है संपादन के द्वारा भाषाई विसंगती को किस ने दूर किया संपादन के द्वारा भाशाई विसंगतियों को दूर करने का प्रयास किसने किया तो महावीत प्रसाद तिविदीजी ने बनारस अकबार के प्रकाशक कौन है बनारस अकबार राजाशिव प्रसाद सितारे हिंद और सरस्वती पत्रका के संपादक कौन है तो सरस्वती पत्रका के संपादक तो आप जानते हैं किक्षन ओदस से पढ़ रहे हैं तो वो है आपके महावीत प्रसाद दिविदी जी तो आज के लिए इतना ही पिता और आशा करते हैं कि आप लोग वो अच्छे से समझ में आया होगा इसके अलावा भी अगर आपको कहीं से कुछ मिलता हो तो आप लोग जो है और भी पढ़ लीजेगा depressing calperson bank आपके पास होग जैंगे उसमें थे आप लोग देख लीजेगा हम यह नहीं कहते हैं कि हमने ज़ो जूतना ही बताय है उसही मिसे आईगा हमने तो सिर्फ important important बताया है और आशा करते हैं कि इसमें से आपको first जाए अगर आपको एक आप देखती है अगर आपको एक आप lecture की जरूरत और पढ़ती है हिंदी गर्दी के इधियास में तो हम दे देगे और नहीं तो फिर पद्यसायद का इधियास हम शुरू करेंगे तो इस आशा के साथ कि आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत उपयोगी होगा और इस मेरी इस उपयोगी ता मेरी इस वीडियो का वीडियो से आप लोग लाब उठाएं और बोड के एक्जाम में अच्छे नंबरों से पास हो इस आशा के साथ सभी को मेरा प्यार बेरा र शुम्राटरी